आज हम सीखेंगे वाच्य परिवर्तन। और वाच्य परिवर्तन कैसे करें, इससे पहले हमें वाच्य को समझना, उसके भेदों को जानना ज़रूरी है। और इससे पहले जो वीडियो मैंने पोस्ट की है, उससे आपको वाच्य के बारे में विस्तार से जानकारी मिल गई होगी। वाच्य के भेद क्या हैं, उन्हें आप कैसे पहचान सकते हैं, ये अगर आपको समझ में आ गया तो वाच्य को बदलना एक से दूसरे में बहुत ही आसान लगेगा। तो आइए शुरू करते हैं इस पाठ को। इस पाठ में हम सीखेंगे कर्तृवाच्य, जिसमें कर्ता की प्रधानता होती है, कर्ता की गतिशीलता होती है, सक्रियता होती है। उस वाच्य से कर्मवाच्य में कैसे बदलें? कर्तृवाच्य से अगर भाववाच्य में बदलना पड़े तो कैसे बदलें? फिर हम देखेंगे कर्मवाच्य से कर्तृवाच्य को कैसे बनाया जाता है और भाववाच्य से कर्तृवाच्य में कैसे बदला जाता है। कर्मवाच्य में सकर्मक क्रिया का होना ज़रूरी है और भाववाच्य में अकर्मक क्रिया का होना ज़रूरी है। इसलिए हम कर्मवाच्य से भाववाच्य में बदलाव नहीं करते, नहीं किया जा सकता। अब हम इन बदलावों को देखते हैं आगे। पहले तो एक बार फिर से दोहरा लेते हैं वाच्य को। वाच्य का शाब्दिक अर्थ होता है बोलने का विषय और इसकी परिभाषा हमने पिछली वीडियो में पढ़ी थी। क्रिया के जिस रूपांतर से यह जाना जाए कि क्रिया द्वारा किए गए विधान का विषय कर्ता है या कर्म है या भाव है तो उसे हम वाच्य कहते हैं। वाच्य के तीन भेद हमने देखे थे, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। इस विषय में अधिक जानकारी के लिए आप मेरे चैनल पर वाच्य का वीडियो पार्ट देख सकते हैं। तो वाच्य परिवर्तन शुरू करते हैं और मैं अल्पना वर्मा इस पाठ को यहाँ प्रस्तुत कर रही हूँ। कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य बनाना कैसे बनाएँगे? कर्तृवाच्य में जो कर्ता होता है उसके साथ यदि कोई विभक्ति लगी हो, और उस कर्तृवाच्य में कौन सी विभक्ति होती है? ने, कर्ता की अपनी विभक्ति, तो वह विभक्ति अगर लगी हुई है तो उसे हम हटा देंगे। जैसे यहाँ ने लगी है तो हमने ने को हटा दिया और उसमें क्या जोड़ देंगे? कर्ता के बाद कर्ता प्लस हम क्या कर देंगे? से या के द्वारा जोड़ेंगे उसमें। और कर्तृवाच्य की जो मुख्य क्रिया है उसे सामान्य भूतकाल में बदल देंगे। और उसकी क्रिया को बदलने के बाद जाना क्रिया का रूप जोड़ेंगे जो उसी काल, पुरुष, वचन और लिंग के अनुसार होगी। जैसे मीना नाच रही है, मीना से नाचा जा रहा है, तो यहाँ नाचना जो क्रिया है वो प्रधान हो गई, उसी के अनुसार बदलाव क्रिया में आ गया, तो ये कर्मवाच्य हो गया। प्रीतम बस से स्कूल गया, तो प्रीतम द्वारा बस से स्कूल जाया जाता है। उसने पुस्तक पढ़ी, अब यहाँ ने है कर्ता के साथ, तो इस ने को हटा देंगे और इसकी जगह हम के द्वारा लगा देंगे, तो उसके द्वारा पुस्तक पढ़ी गई। सुरेश घर जाएगा, सुरेश के द्वारा घर जाया जाएगा। बच्चे भाग रहे हैं, बच्चों से भागा जा रहा है या बच्चों के द्वारा भागा जा रहा है। नेताजी भाषण दे रहे हैं, नेताजी से हमने से लगा दी यहाँ पे विभक्ति और नेताजी से भाषण दिया जा रहा है। सीमा ने फूलों से घर सजाया, सीमा द्वारा फूलों से घर सजाया गया। कर्तृवाच्य से अगर हमें भाववाच्य बनाना है, ऐसा वाच्य जिसमें भाव की प्रमुखता है, क्रिया के भाव की प्रमुखता है, कर्ता के बाद से या के द्वारा लगा देंगे। मुख्य क्रिया को सामान्य भूतकाल में बदलकर जाना क्रिया का रूप जोड़ते हैं। क्रिया को एक वचन पुल्लिंग में बदलेंगे, तो भाववाच्य की क्रिया हमेशा एक वचन में होती है, पुल्लिंग होती है और अन्य पुरुष में होती है। आवश्यकता अगर है वाक्य में तो निषेध सूचक नहीं का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ कर्तृवाच्य में रमेश नहीं पढ़ता, तो हम यहाँ से लगा देंगे और कहेंगे रमेश से पढ़ा नहीं जाता। वह चल नहीं सक, सका, वह चल नहीं सका, उससे चला नहीं जा सका। मीना नहीं रोएगी, मीना सॉरी मोना नहीं रोएगी, मोना से रोया नहीं जाएगा। मैं सुबह जल्दी नहीं उठ सकती, मुझसे सुबह जल्दी उठा नहीं जाता। मैं नहीं गाऊँगी, मुझसे गाया नहीं जाएगा। पुलिस पकड़ेगी, पुलिस द्वारा पकड़ा जाएगा। बच्चे खेल रहे हैं, बच्चों से खेला जाता है। आओ अब दौड़ें, अब आओ अब दौड़ा जाए। उन्होंने सामान नहीं उठाया, उनसे सामान नहीं उठाया गया। तो इस तरह से आप भाववाच्य में बदल सकते हैं।
कर्मवाच्य से कर्तृवाच्य में कैसे बदलेंगे? तो कर्मवाच्य जो है वो हमें मालूम है उसमें क्या खासियत होती है कि सकर्मक क्रिया होती है और कर्ता के साथ से या के द्वारा विभक्ति लगी होती है। तो हम सबसे पहले उसमें से से या के द्वारा हटा देंगे कारक चिन्ह को, और जैसे यहाँ लगा हटा दिया हमने, और उसके बाद चूँकि हमने देखा यहाँ पर क्रिया का सामान्य भूत है, पास्ट टेंस में है, तो यहाँ पर हमने ने लगा दिया, कर्ता के साथ विभक्ति चिन्ह ने। और क्रिया के लिंग और वचन जो है वो किसके अनुसार होगा? कर्ता के अनुसार परिवर्तित कर देंगे, लेकिन यहाँ पर क्रिया भूतकाल की है तो लिंग और वचन कर्म के अनुसार होंगे। वाच्य की वीडियो में मैंने इस बात को डिटेल में समझाया है, ऐसा क्यों होता है। तो यहाँ आप देखिए, पहले वाक्य में छात्रों के द्वारा कविता पढ़ी गई, छात्रों ने कविता पढ़ी। सरकार द्वारा शिक्षा पर बहुत खर्च किया जाता है, सरकार शिक्षा पर बहुत खर्च करती है। अब देखिए यहाँ पर कर्ता सरकार है और उसी के अनुसार यहाँ पर क्रिया में परिवर्तन भी हो गया। मोहन के द्वारा पतंग उड़ाई जाती है, मोहन पतंग उड़ाता है, यहाँ भी कर्ता पुल्लिंग है तो क्रिया भी पुल्लिंग हो गई, एक वचन, एक वचन, वचन और पुल्लिंग। संगीता से कहानी लिखी जाती है, लिखी जाएगी, संगीता कहानी लिखेगी। माँ के द्वारा बच्चे को कहानी सुनाई गई, माँ ने बच्चे को कहानी सुनाई। तो यहाँ पे हमने देखा ये पास्ट टेंस का है तो के द्वारा को हटा के हमने ने लगा दिया है और टेंस आपके वही रहेंगे क्रिया के जो कर्मवाच्य में है। भाववाच्य से कर्तृवाच्य कैसे बनाया जाए? भाववाच्य से कर्तृवाच्य बनाने के लिए से द्वारा, के द्वारा, ये जितने हैं इनको हम हटा देंगे और क्या करेंगे, सामान्य भूतकाल जो क्रिया है उसको मुख्य क्रिया को बदला जाएगा और साथ ही साथ जो जा या जाना का जो रूप है उस रंजक क्रिया को भी हम हटा देते हैं। जैसे उससे बैठा नहीं जाता, तो यहाँ हम लिखेंगे वह बैठ नहीं सकता।
बच्चों द्वारा खेला जाएगा तो सीधा सीधा यहाँ पे आ जाएगा बच्चे खेलेंगे। पक्षी द्वारा उड़ा जाता है, पक्षी उड़ता है। हमसे दौड़ा जाएगा, कर्तृवाच्य बनेगा हम दौड़ेंगे। रीता द्वारा बोला जाता है, रीता बोलती है। माली द्वारा पौधों में पानी दिया जाता है, माली पौधों में पानी देता है। तो इस प्रकार हमने देखा भाववाच्य से कर्तृवाच्य बनाना। निर्देशानुसार वाच्य परिवर्तन कीजिए। एग्जाम में आपको इसी तरह से आता है, कोष्ठक में निर्देश दिए होते हैं, उन्हीं के अनुसार आपको वाच्य परिवर्तन करना होता है। राम किताब पढ़ रहा है, ये कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य। और इसे हम कर्मवाच्य में कैसे बदलेंगे? राम के द्वारा किताब पढ़ी जा रही है। रूस के द्वारा एक नया उपग्रह छोड़ा गया है, ये कौन सा वाच्य है? कर्मवाच्य है। और इसे हम कर्तृवाच्य में अगर बदलें तो कैसे बदलेंगे? रूस ने एक नया उपग्रह छोड़ा, पास्ट टेंस में हो गया। मैंने प्रेमचंद का उपन्यास कर्मभूमि पढ़ा, तो यहाँ इसे हमें कर्मवाच्य में बदलना है। मेरे द्वारा प्रेमचंद का उपन्यास कर्मभूमि पढ़ा गया। नीरा ने खाना खाया, इसे हम कर्मवाच्य में बदलें, ये कर्तृवाच्य है, तो ने हटा देंगे, के द्वारा लिखेंगे, तो नीरा के द्वारा खाना खाया गया। राजा के द्वारा आदेश दिया गया, कर्तृवाच्य में चेंज कीजिए, तो ये पास्ट टेंस में आपको पता है, और के द्वारा हटा दिया, ने लगा देंगे विभक्ति, राजा ने आदेश दिया, कर्तृवाच्य बन गया। मैं शोर नहीं मचाता, इसे भाववाच्य में चेंज कीजिए, तो भाववाच्य में आपको पता है किस तरह से चेंज करना है, ये आसान है। तो मुझसे से लगा दिया आपने, या मेरे द्वारा, मुझसे शोर नहीं मचाया जाता। ठीक है, आपकी समर्थता या असमर्थता दिखाई दे रही है इसमें। बच्चों से दौड़ा नहीं जाता, इसे आप कर्तृवाच्य में बदलें तो हो जाएगा बच्चे नहीं दौड़ते। बंदर से कूदा गया, कर्तृवाच्य में बदलिए, बंदर कूदा, बहुत आसान है। हम भोजन खाएँगे, ये कर्मवाच्य में बदलना है हमें, तो इसको हमारे द्वारा भोजन खाया जाएगा।
हाँ, वह नहीं सोएगी, तो इसे भाववाच्य में चेंज करेंगे तो हो जाएगा उससे नहीं सोया जाएगा। श्याम द्वारा पलंग पर सोया जा रहा है, कर्तृवाच्य बनाइए, श्याम पलंग पर सो रहा था। सॉरी ये ओके, तो ग्यारहवां है, श्याम द्वारा पलंग पर सोया जा रहा था, कर्तृवाच्य में बदलना है, श्याम पलंग पर सो रहा था। तो ये थे कुछ उदाहरण। आशा है आपको अब वाच्य परिवर्तन भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।